Hello friends, I am Shashikala Kanojia and you are watching your YouTube channel Josh Legal Knowledge. I hope you all are well today. So today we will cover the section 36 or under the TPA Act 1882. So इस सेक्शन के अंदर अपोर्शनमेंट के बारे में बोला है। अपोर्शनमेंट का मतलब होता है कि किसी को आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो अकॉर्डिंग टू द प्रोपोर्शनेट, मतलब आपको सही से सबको डिस्ट्रीब्यूट करना है, किसका शेयर या किसको कितना कितना मिलेगा, इसका मतलब यही होता है। इस सेक्शन के हम हेडिंग पढ़ते हैं, उसके बाद मैं आपको इस सेक्शन का एग्जाम्पल बताऊंगी, क्योंकि सेक्शन को पढ़ने से पहले हमें एग्जाम्पल समझना बहुत ज़रूरी है। टीपीए जो है वो थोड़ा सा टिपिकल है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर कोई इल्यूस्ट्रेशन नहीं दिए हुए हैं, बहुत कम कम सेक्शंस में इल्यूस्ट्रेशन दे रखे हैं। तो हम एग्जाम्पल पढ़ेंगे, उसके बाद आपको क्लियर हो जाएगा। सेक्शन 36 बोलता है apportionment of periodic payment on determination of interest of person entitled, कि कौन से पर्सन कितना प्रोपोर्शनेट के लिए एंटाइटल हैं। फॉर एग्जाम्पल, ए एक ए के पास एक प्रॉपर्टी होती है, ए बी को उस प्रॉपर्टी को लीज पे देता है। ए के पास प्रॉपर्टी होती है, उस प्रॉपर्टी को वो बी को लीज पे देता है, और जो बी है वो जो रेंट होता है वो मंथ के एंड में देता है। फॉर एग्जांपल 30, मतलब हम जनवरी का लेके चलते हैं, तो वो 30 जनव-, जैन को, अ, रेंट देता था। बट क्या करता है ए, ए मिड में, जैसे कि 15 जनवरी या 10 जनवरी को, 10 जनवरी लेके चलते हैं, 10 जनवरी को वो सी को प्रॉपर्टी सेल आउट कर देता है, वो सी को प्रॉपर्टी 10 जनवरी को सेल कर देता है। तो इसमें ये बात बोला गया है कि जो बी है वो अपना रेंट किसको देगा, क्या वो पूरा रेंट ए को देगा या ए और जो सी है उनमें ये चीज़ डिस्ट्रीब्यूट होगी, तो वो डिस्ट्रीब्यूट होगी तो वो कितने डिस्ट्रीब्यूट होगी वो हम इस सेक्शन में पढ़ेंगे। तो इसमें ये है कि जिसका जितना हिस्सा बनता है, जैसे कि 10 तारीख को उसने अपनी प्रॉपर्टी को सेल कर दिया था सी को, तो यहाँ पर जो 10 दिन का रेंट है वो ए को मिलेगा और जो 20 डे का रेंट है वो हमारे सी को मिलेगा। इस सेक्शन में बस यही बोलता है कि आप प्रोपोर्शनेट के अकॉर्डिंग उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो। तो हम पढ़ते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है in the absence of a contract और local usage to the contrary, अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है तब ये एक्ट एप्लीके, मतलब तब ये सेक्शन एप्लीकेबल करेगा, या कोई लोकल, कोई लोकल लॉ भी ना हो। All rent, annuities, pension, dividend and other periodical payment in the nature of income shall upon the transfer of the interest of the person entitled to receive such payment, entitled to receive such payment be deemed as between the transfer and transfer to accrue due from day to day. जो मैंने आपको बताया था कि कोई भी अगर रेंट हो या कुछ भी हो वो day to day accrue to the periodic के अकॉर्डिंग उसे ट्रांसफर किया जाएगा, किसके द्वारा, ट्रांसफर और ट्रांसफरी के बीच में।
And to be apportionable accordingly but to to be payable on the day appointed for the payment thereof. तो उस दिन से अगर मतलब जिस दिन सेल आउट कंपनी कर दी थी तो वो हमारे सी का अब हिस्सा बनता है, सी को वो रेंट देगा। आई होप आपको ये सेक्शन सही समझ में आ गया होगा। अगर आपको अच्छा अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज़ इसे कमेंट करें, लाइक करें and also subscribe my YouTube channel Josh legal knowledge. Thank you.